5 दिन की मलाई से आज एक ऐसी ट्रिक लगा के ढेर सारा घी निकालूंगी और फिर उसे आपको मेजर करके भी दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर आप भी घर में मेरी तरह घी निकालते हैं, शुद्ध घी, तो आप इस रेसिपी को पूरा देखें किस ट्रिक से मैंने यहाँ पर ढेर सारा घी निकाला है और आप घी भी देख सकते हो कि इसका टेक्सचर कैसा आया है। तो वीडियो कैसे लगी मुझे कमेंट में बताएं और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर। अब यहाँ पर देखिए मैंने मलाई ली है जो कि 1 वीक की मैंने कलेक्ट करके फ्रीजर में रखी थी। अब मलाई को आपको रूम टेम्परेचर पर ले आना है, उसके बाद ही हम इसे यूज़ करेंगे। तो देखिए मलाई यहाँ पर जो मेरी है वो कितनी टाइट है, आप देख सकते हैं ये काफ़ी सख्त है, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है। आप जब भी मलाई को स्टोर करें किसी छलनी की मदद से ही स्टोर करें। इससे क्या होता है, जितना भी एक्सेस दूध होता है वो सब निकल जाता है और आपके पास बचती है मलाई। तो एक परात में देखिए मैंने मलाई ले ली है। आपको इस ट्रिक के लिए खुले हुए बर्तन का ही इस्तेमाल करना है। और अब यहाँ पर मैंने ले ली है छलनी। तो जो चाय वाली छलनी होती है उसका इस्तेमाल करके आज मैं घी निकालूंगी। मिनटों में फटाफट से घी निकल आएगा और आप देखेंगे 2 मिनट ही चलाएंगे मलाई काफ़ी टाइट हो जाएगी। देखिए 2 से 3 मिनट तक चलाने पर ही मलाई काफ़ी टाइट हो गई है और यहाँ पर देखिए कितनी सख्त हो गई है, बिल्कुल भी हाथों से चल नहीं रही है। बस आप इसे 2 से 3 मिनट तक फ्रेंड्स और चलाएंगे और यहाँ पर आपका धीरे-धीरे मक्खन सेपरेट होना स्टार्ट हो जाएगा। और देखिए मक्खन धीरे-धीरे सेपरेट होना स्टार्ट हो गया है मलाई से। अब हम इसे 2 से 3 मिनट और इसी तरह से चलाते रहेंगे। आपको मेरे चैनल पर काफ़ी सारी ट्रिक्स मिल जाएंगी जिससे आप घी निकाल सकते हैं बहुत ही आसानी से। और आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी दानेदार जो मक्खन है वो निकलना शुरू हो गया है। अब बस हमें इसको यहीं तक फेंटना है, इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं फेंटना है। और आपको देखिए बातें करते करते ही 2 मिनट में यहाँ पर हमने मलाई से मक्खन निकाल लिया है। अब आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर इसे मक्खन भी बना सकते हैं और आप एक हफ्ते तक इसे आराम से यूज़ कर सकते हो। आप बच्चों को मक्खन या घी दें, बहुत ही अच्छा होता है बच्चों के लिए। जो आप घर पे बनाते हैं ना, इसमें कोई प्रिजर्वेटिव नहीं होते हैं, इसलिए ये बच्चों के लिए और बाकी सबके लिए भी काफ़ी हेल्दी होता है। देखिए अब हाथों की हेल्प से आप इसे एक जगह इकट्ठा करें। उसके बाद आपको चिल्ड वाटर ले लेना है और चिल्ड वाटर आपको डाल लेना है। इसके बाद आप एक जगह पर सारी के सारे मक्खन को कलेक्ट कर लें इस तरह से। यहाँ पर देखिए मैंने सारा मक्खन एक जगह पर कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया है। पानी आपको यहाँ एकदम चिल्ड डालना है। इससे क्या होगा कि सारा मक्खन ईजिली आपको एक जगह पर इकट्ठा हो जाएगा। तो देखिए सारा का सारा मक्खन हमने यहाँ पर इकट्ठा कर लिया है इस तरह से।
बहुत ही आसानी से फ्रेंड्स यहाँ पर सारा मक्खन निकल आया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें जितना भी एक्सेस पानी है इसको हाथों की हेल्प से निचोड़ देंगे। सारा का सारा पानी आपको निचोड़ देना है। आप इसी तरह एक या दो स्टेप कर सकते हो, इससे सारा जो आपका मक्खन होता है वो क्लीन हो जाता है। अगर यहाँ पर आपको मक्खन बनाना है तो आप इसे दो से तीन बार अच्छे से धो लें और फिर उसके बाद आप इसको मक्खन बनाने के लिए किसी भी कंटेनर में रख के थोड़ा सा सॉल्ट डाल के आप फ्रिज में रखें, बिल्कुल अच्छे से ये सेट हो जाएगा। तो मैं तो यहाँ पर इसका घी निकाल रही हूँ। अगर आपकी जो मलाई है वो ज़्यादा पुरानी नहीं है तो आप इससे आराम से यूज़ कर सकते हो। अब देखिए यहाँ पर हमने एक प्लेट में सारा का सारा मक्खन क्लीन करके रख लिया है। देखिए कितना सारा मक्खन यहाँ पर हमने पाँच दिन की मलाई से कलेक्ट किया है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है जिसमें हम मक्खन से घी निकालेंगे। तो सारा मक्खन हम इस कढ़ाई में डाल देंगे और गैस को मैंने यहाँ पर ऑन कर लिया है। अब धीरे-धीरे यहाँ पर जो मक्खन है वो मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स अभी आप इस वीडियो को स्किप ना करें क्योंकि आगे वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। काफ़ी ऐसी मैंने टिप्स और ट्रिक्स बताई है जिससे आपको इतनी मलाई में काफ़ी सारा घी निकलने को मिलेगा और जो मावा निकलेगा वो बहुत ही कम मात्रा में निकलेगा। तो एक बार देखिए यहाँ पर सारा का सारा मक्खन हम मेल्ट होने देंगे अच्छे से। यहाँ पर मैं इसे अच्छे से चला रही हूँ, इससे क्या होगा नीचे जो तले में बिल्कुल भी नहीं लगेगा। अब देखिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ विनेगर। जी हाँ, जो वाइट विनेगर आता है ना, आप उसी का इस्तेमाल करें। इसमें हम तीन से चार बूंद वाइट विनेगर डालेंगे। इससे होगा क्या कि जो आपका मक्खन है ये हल्का सा फट जाएगा और बहुत ही फास्ट कर देगा ये घी निकालने के प्रोसेस को। तो इस स्टेप को अगर आप फॉलो करेंगे तो आपका जो घी है वो बहुत जल्दी निकलेगा और मावा भी इसमें काफ़ी कम निकलेगा। तो देखिए धीरे-धीरे यहाँ पर हम देखेंगे मलाई बिल्कुल हल्की सी फटने लगेगी। आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे नहीं डालना है, तीन से चार बूंद ही यहाँ पर मैंने विनेगर का इस्तेमाल किया है। अब देखिए यहाँ पर मलाई हल्की सी फट गई है और आप देखिए कितना फास्टली यहाँ पर घी है वो निकलना शुरू हो गया है। ये देखिए दो से तीन मिनट का ही टाइम हुआ है और देखिए हमारा जो घी है ये सेपरेट होना शुरू हो गया है। अब इसमें मैं थोड़ी सी हल्दी डाल रही हूँ कलर को थोड़ा सा और अच्छा दिखाने के लिए। मैं वीडियो में दिखा रही हूँ इसलिए मैं इसमें हल्दी ऐड कर रही हूँ। आप टोटली इसे स्किप कर सकते हो, बिल्कुल इसके बिना भी आप घी निकाल सकते हो। मैंने अब तक अपने चैनल पर पाँच से छः ऐसे तरीके बताए हैं जिससे आप मिनटों में फटाफट घी निकाल सकते हो। अगर आपको घी निकालने का प्रोसेस बहुत लंबा लगता है तो आप मेरी सारी वीडियोस देख सकते हो। बहुत ही आसान ही आसान से तरीके बताए हैं जिससे आप फटाफट से घी को मक्खन में और मक्खन को घी में तब्दील कर सकते हो। तो देखिए पाँच मिनट लगे हैं और हमारा जो घी है वो ऑलमोस्ट निकल चुका है और आप देख रहे होंगे इसमें मावा बहुत ही कम निकला है। अब यहाँ पर क्या करना है, गैस की फ्लेम को हमें कर देना है बंद और इसे थोड़ी देर के लिए हम ठंडा होने देंगे।
जब थोड़ा देर ये ठंडा हो जाएगा, देखिए नीचे आराम से ये ठहरना शुरू हो गया है, जो मावा है वो ठहर चुका है और 5 दिन की मलाई से कितना सारा घी यहाँ पर निकला है। अभी मैं आपको इसे मेजर करके भी दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, इतनी सी मलाई से ढेर सारा घी कैसे निकाला जाता है, आप मेरी रेसिपीज़ को फॉलो करके रिज़ल्ट आप अपनी आंखों से देख सकते हो। तो यहाँ पर देखिए सारा का सारा घी हम छान लेंगे। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि कितना कम मावा निकला है इस घी में। तो ये देखिए यहाँ पर सारा का सारा घी हमने छान लिया है। अगर आप वीडियो में अब तक बने हुए हैं तो प्लीज़ नीचे दिए गए बटन को प्रेस करके वीडियो को लाइक ज़रूर करें और बेल आइकन भी प्रेस करें, जिससे सारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो देखिए कितना कम मावा निकला है, इतना सारा घी निकला है और जो लेफ्ट ओवर मावा है वो बहुत ही कम मात्रा में निकला है। अब यहाँ पर मैंने एक स्केल ले लिया है, ये किचन स्केल है। अब इस पर हम रख देंगे एक स्टील का हमने यहाँ पर डब्बा ले लिया है जिसमें हम घी मेजर करेंगे। तो देखिए जितना घी मैंने छान के अलग किया था, अब मैं आपको मेजर करके दिखा रही हूँ कि 5 दिन की मलाई में मैंने कितना सारा घी निकाला है। इससे आप लोगों को भी पता चल जाएगा कि मैं यूं ही बात नहीं कर रही हूँ, आपको मेजर करके भी दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए 520 ग्राम घी निकला है। तो 5 दिन की मलाई में इतना सारा घी निकालना बहुत बड़ी बात होती है। तो देखिए इसे कवर करके अब हम कुछ देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो घी है वो सेट हो चुका है। अब आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ कि जो बाहर का घी मिलता है इससे कई गुना ज़्यादा अच्छा टेक्सचर आया है इस घी का और प्योर घी होता है। आप इससे डेली यूज़ करें, आप इससे खाना भी बनाएं, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। डेली रोटी में लगा के बच्चों को दें या पराठा बनाएं, काफ़ी पसंद आएगा। इसकी जो खुशबू है वो भी बहुत अच्छी है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाएं। और देखिए यहाँ पर 2 डब्बों में मैंने घी को रखा है और दोनों तरफ अच्छे से सेट हो चुका है। वो बहुत ही बढ़िया खुशबूदार घी बन के रेडी हुआ है।
तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।